नमस्कार मित्रो मेरे एस्ट्रो महादेव कुम्भ चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। शिवलिन पर कैसे चढ़ाएं बेल पत्र, जानिए इसके महत्व और नियम। भगवान भोलेनाथ को यह महीना प्रिय होता है। श्रावन मास में भगवान भोलेनाथ की आर्धना की जाती है। भगवान भोलेनाथ को प्रसन्न करने के लिए उनकी प्रिय वास्तु अर्पित की जाती है। इसलिए पूजा में हम भगवान भोलेनाथ को बेल पत्र भी अर्पित करते हैं। भगवान शिव की पूजा अर्चना में यदि बेलपत्र नहीं चढ़ाया तो वह अधूरी मानी जाती हैं। बेलपत्र के तीन पत्ते जो आपस में जुड़े होते हैं, पवित्र माने जाते हैं। तीन पत्ते आपस में जुड़े हुए हैं इसलिए इन तीन पत्तों को त्रिदेव माना जाता है और कुछ का मानना है कि तीन पत्ते महादेव के त्रिशूल का प्रतिनिधित्व करते हैं मान्यता है कि बेलपत्र के तीन जुड़े हुए पत्तों को शिवलिंग पर चढ़ाने से भगवान शिव को शान्ती मिलती है और भगवान शिव प्रसंद होते हैं यदि भगवान शिव को प्रेन से केवल बेलपत्र के पत्ते चढ़ाए जाते हैं भगवान शिव प्रसंद होते हैं आईए जानते हैं भगवान भोलेनाथ को बेलपत्र चढ़ाने के नियम और लाब उससे पहले दोस्तों भोलेनाथ आपकी हर मनोकामना पूरी करेंगे निचे दिये गए कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखे और दोस्तों अगर आप हमारे इस चैनल में नए हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेए जाने की बेलपत्र चढ़ाने के नियम भगवान शिव को हमेशा उल्टा बेलपत्र यानी चिकनी सतह की तरफ का भाग स्पर्ष कराते हुए ही बेलपत्र चढ़ाएं बेलपत्र को हमेशा अनामिका, अंगूठे और मध्यमा अंगुली की मदद से चढ़ाएं एवं मध्यवाली पत्ती को पकड़ कर शिवजी को अर्पित करें शिवजी को कभी भी सिर्फ बिलवपत्र अर्पन नहीं करें, बेलपत्र के साथ जल की धारा जरूर चढ़ाएं बेलपत्र की तीन पत्तियां ही भगवान शिवजी को चढ़ाएं ध्यान रखे पत्तियां कटिफ्ती न हो कुछ तिथियों पर बेलपत्र तोड़ना वर्जित होता है चतुर्थी, अश्टमी, नव्मी, चतुर्दशी और अमावस्या को संक्रांती के समय और सोंबार को बेलपत्र नहीं तोड़ना चाहिए ऐसे में पूजा से एक दिन पूर्व ही बेलपत्र तोड़कर रख लिया जाता है भगवान शिव की पूजा में बेलपत्र का महत्व अपने त्रिकोनिय आकार के साथ बेलपत्र भगवान शिव की तीन आँखों का प्रतिनिधित्व करते हैं इसके अलावा यह भगवान के अस्त्रत रिशूल का प्रतिनिधित्व करता है बेलपत्र थंड़क प्रदान करते हैं यह भी माना जाता है कि सावन पर बेलपत्र से पूजा करने वाले भगतों को आध्यात्मिक शक्ती प्राप्त होती है बेलवरिक्ष के नीचे शिवलिंग की पूजा करने से मोक्ष की प्राप्ती होती है भगवान शिव को बेलपत्र चढ़ाने से भगवान शिव बहुत प्रसन्न होते हैं बेलवरिक्ष के नीचे दीपक जलाने से ज्ञान की प्राप्ती होती है बिल्व रिक्ष के नीचे गरीबों को भोजन कराने से आर्थिक स्थिती मजबूत होती है दोस्तों बहुत कम लोग ही जानते होंगे बेलपत्र कभी अशुध नहीं होता पहले से चढ़ाया हुआ बेलपत्र भी फिर से धोकर चढ़ाया जा सकता है शास्त्रों के अनुसार आप रविवार के दिन अगर बेलपत्र की पूजा करते हैं तो आपके सारे पाप धुल जाते हैं अगर आप कुन्य कमाना चाहती हैं तो आपको बेल के पत्तियों में नम, शिवाय या राम राम लिखकर उसे भगवान भोलेनाथ पर अर्पित करना चाहिए शाम होने के बाद बेलपत्र क्या किसी भी व्रिक्ष को हाथ नहीं लगाना चाहिए टहनी से एक एक कर बेल पत्र ही तोड़ना चाहिए पूरी टहनी को नुकसान नहीं पहुचाना चाहिए बेल पत्र में वजर और चक्र नहीं होना चाहिए बेल पत्र तीन से ग्यारह पत्ति वाले होते हैं इसमें जितने अधिक पत्र होते हैं, भगवान शिव को अर्पित करने का उतना ही अधिक लाग प्राप्थ होता है यदि बेल पत्र ना मिल पाएं को बेल के व्रिक्ष के दर्शन करना ही पापताप को नश्ट कर देता है जब भी आप शिवजी की पूजा करने जाएं, तो उससे पहले बेल पत्र को अच्छे से साफ पानी से धोलें फिर बेल पत्र की चिकनी सतह को शिवलिंग से स्पर्श कराकर अर्पित करें इस दोरान ओम नम शिवाय मंत्र का उच्चारण करें तो दोस्तों ये छोटे छोटे नियमों से आप भगवान शिव भोलेनाथ को प्रसंद कर सकते हैं तो दोस्तों आज इस वीडियो में बस इतना ही अगर हमारी ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो एक लाइक जरूर करें और हमारे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले